हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए बच्चों, आज हम बेहद अच्छा एक अध्याय पढ़ने वाले हैं और जिसका नाम है अन्याय का विरोध। तो बच्चों, अध्याय को शुरू करने से पहले उसके बारे में संक्षिप्त जानकारी ले लेते हैं। बच्चों, कई बार भले ही व्यक्ति अपने ऊपर होने वाले अन्याय के विरुद्ध आवाज़ नहीं उठाते हैं और उसे चुपचाप सहते रहते हैं। अन्याय करने वाला तो दोषी है ही, पर सहने वाला भी समान रूप से दोषी होता है। यही इस कहानी का सार है। तो आइए अपनी इस कहानी को शुरू करें हम। मैंने अपने बच्चों की देखभाल के लिए एक गवर्नेस का प्रबंध किया। गवर्नेस यानी कि बच्चों की देखभाल के लिए जिसे रखा जाए, जो बच्चों की देखभाल करती है। तो यही किया, गवर्नेस का प्रबंध किया गया। वह बड़ी ईमानदारी और मेहनत से दिन भर काम में लगी रहती, बच्चों का ध्यान रखती, प्रेम भाव से उन्हें अच्छी शिक्षा देती। हाँ, वह बोलती बहुत कम थी। लगभग दो महीने बीत गए। मैं बच्चों की ओर से निश्चिंत था और गवर्नेस जूलिया से पूरी तरह संतुष्ट था। जूलिया को अभी तक तनख्वाह नहीं दी गई थी। तनख्वाह यानी कि उनकी इनकम, जो महीना खत्म होने के बाद दी जाती है। तो गवर्नेस बहुत अच्छे से बच्चों का ध्यान रख रही थी, लेकिन अभी तक उनको तनख्वाह नहीं दी गई थी और ना ही उसने इसकी मांग की थी। एक दिन मैंने जूलिया को अपने कमरे में बुलाया और कहा, बैठो जूलिया, मैं तुम्हारी तनख्वाह के बारे में बात करना चाहता हूँ। तुम्हें रुपए पैसे की ज़रूरत होगी और जितना मैं तुम्हें समझ सका हूँ, तुम स्वयं तो अपने पैसे मांगोगी नहीं। हाँ, तो तुम्हारी तनख्वाह तय हुई थी तीस रूबल, ठीक है ना? जी नहीं, चालीस रूबल। जूलिया दबे स्वर में बोली। नहीं जूलिया, तुम भूल रही हो, तुमने चालीस कहे ज़रूर थे, पर बात तीस की ही तय हुई थी। मैंने डायरी में नोट किया है। अच्छा, तो तुम्हें हमारे यहाँ काम करते दो महीने हुए हैं? जी नहीं, दो महीने और पाँच दिन। वह कुछ संकोच से बोली। क्या कहती हो, मैंने तो डायरी में तारीख लिखी हुई है। दो महीने के हुए साठ रूबल, लेकिन साठ तो तब बनेंगे जब तुमने पूरे आ साठ दिन ही काम किया हो। रविवार को तुम छुट्टी करती हो और सिर्फ शाम के समय कोलिया को घुमाने कहीं ले जाती हो। इसके अतिरिक्त तुम्हारी तीन छुट्टियां और भी हैं। जूलिया का चेहरा पीला पड़ गया। वह अपनी फ्रॉक पर बार बार हाथ फेरती रही, उसकी सलवटें दूर करती रही, परंतु उसके मुख से, मुख से यानी उसके मुंह से।
अर्थात उसके मुख से एक भी शब्द नहीं निकला। हाँ तो तीन छुट्टियाँ और नौ रविवार हो गए बारह दिन। उधर कोलिया चार दिन तक बीमार था और तुमने सिर्फ़ वान्या को ही पढ़ाया। हाँ हाँ याद आया। तीन दिन तुम्हारे दांत में दर्द भी था और मेरी पत्नी ने आधे दिन के बाद तुम्हें घर जाने को कह दिया था। बारह और सात हुए उन्नीस। साठ में से उन्नीस दिन का नागा घटाएँ, यानी कि उसको घटाकर बताएँ तो तो बचे इकतालीस, हुए इकतालीस रूबल। क्यों, ठीक है ना? जूलिया की आँखें आंसुओं से तर थी। उसने गला साफ़ किया, मानो कुछ कहना चाहती हो, पर बोली कुछ नहीं। मैंने अपनी डायरी देखते हुए कहा हाँ याद आया, पहली जनवरी को तुमने हमारी चाय की प्लेट और प्याला तोड़ा था। प्याला बहुत कीमती था। चलो, उसके दो रूबल ही काटूँगा। देखो, तुमने ध्यान नहीं रखा और कोलिया वृक्ष पर चढ़ गया, वृक्ष यानी पेड़ पर। कोलिया उनका पुत्र जो वृक्ष पर चढ़ गया। उसकी जैकेट फट गई, दस रूबल उसके कट गए। मैं कुछ देर रुका, फिर बोला, तुम्हारी लापरवाही के कारण वान्या के जूते चोरी हो गए। तुम्हारा काम बच्चों की ही देखभाल नहीं, उनकी वस्तुओं का ध्यान रखना भी है। अब पैसे तो कटेंगे ही। तो जूतों के लिए पाँच रूबल और कट गए। और हाँ दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे। जी नहीं, आपने तो मुझे कुछ नहीं, जूलिया ने दबी जबान से कहने का प्रयास किया। मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? हर बात डायरी में लिखी है, तुम्हें विश्वास ना हो तो देख लो, दिखाऊँ? जी नहीं, आप कह रहे हैं तो दिए ही होंगे। शायद मैं भूल, अश्रु अश्रु यानी कि आंसुओं भरे स्वर में उसने कहा। मैं कठोर हो उठा और बोला, दिए होंगे नहीं, दिए हैं। अब इकतालीस से सत्ताईस घटाओ, बाकी बचे चौदह। क्यों, ठीक है ना हिसाब? जूलिया ने आंसुओं से भरी आँखें ऊपर उठाई और बोली, मुझे अभी तक एक ही बार तीन रूबल मिले थे, आपकी पत्नी ने दिए थे, सिर्फ़ तीन रूबल अधिक नहीं। आश्चर्यचकित होते हुए मैंने कहा, क्या कहा? इतनी बड़ी बात तुम्हारी मालकिन ने बताई क्यों नहीं? देखो, हो जाता ना अनर्थ। अच्छा कोई बात नहीं, तीन रूबल भी घटा लेता हूँ। अब शेष बचे ग्यारह रूबल। लो, देख लो, अब तुम भी गिन लो। कांपते हुए हाथों से ग्यारह रूबल लेकर जूलिया ने अपने फ्रॉक की जेब में ठूसे। फिर भर्राई हुई विनित आवाज़ में, विनित यानी कि विनती करी हुई आवाज़ में, विनित आवाज़ में बोली, जी धन्यवाद। मैं क्रोध से उबल रहा था, क्रोध यानी गुस्से से।
अर्थात मुझे बेहद गुस्सा आ रहा था। कमरे में चक्कर लगाता हुआ अपने क्रोध पर काबू पाता हुआ कठोर स्वर में बोला, धन्यवाद धन्यवाद किस बात का? जी हाँ, इससे पहले मैंने जहां जहां काम किया उन लोगों ने मुझे एक रूबल भी नहीं दिया। आप कुछ तो दे रहे हैं। क्या कुछ भी नहीं दिया? पर जूलिया, मुझे तुम्हारी बात सुनकर जरा सा भी आश्चर्य नहीं हो रहा। आश्चर्य अर्थात कोई हैरानी नहीं हो रही। अपने स्वर को धीमा और मधुर कर मैं फिर बोला, जूलिया मुझे क्षमा करना, मैंने तुम्हारे साथ अत्यंत क्रूर मजाक किया है। क्रूर यानी कि दूसरे को कष्ट पहुंचाने वाला। मैं तुम्हारे आंसू देख रहा था, पर मैं तुम्हें एक सबक सिखाना चाहता था। मैं तुम्हारा एक रूबल भी नहीं काटूंगा। देखो, इधर मैंने तुम्हारे अस्सी रूबल अलग रखे हैं, पर उससे पहले मेरे एक प्रश्न का उत्तर दो। क्या जरूर है, क्या जरूरी है कि भला इंसान कहलाने के लिए किसी को इतना भीरू, भीरू का अर्थ होता है डरपोक, दब्बू और कायर, कायर का अर्थ होता है बच्चों डरपोक, भीरू, दब्बू और कायर बनना पड़े कि अपने ऊपर होने वाले अन्याय के प्रति मुंह से आवाज भी ना निकाले, अन्याय का विरोध ना करे और बस चुपचाप सब सहन करता जाए। नहीं जूलिया, मैं इसे स्वीकार नहीं करता और ना ही तुम्हें करने दूंगा। तुम चुप रहकर अन्याय करने वालों को और अधिक अन्याय करने के लिए प्रोत्साहित कर रही हो। प्रोत्साहित यानी उनको बढ़ावा दे रही हो। मैंने कहा तुम तो लोगों को अन्याय करने के लिए बढ़ावा दे रही हो, उकसा रही हो उन्हें। अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए तुम्हें इस निर्मम, निर्मम यानी कि जिसमें ममता ना हो, निर्मम तथा हृदयहीन संसार से पूरी शक्ति के साथ लड़ना होगा। इस संसार में दब्बू, भीरू और कायर लोगों के लिए कोई स्थान नहीं, कोई स्थान नहीं। तो बच्चों, अंतोन चेखव द्वारा रचित एक कहानी हमें ये सीख देती है कि हमें अन्याय नहीं सहना चाहिए। जितना गलत अन्याय करने वाला होता है, उतना ही गलत अन्याय सहने वाला होता है। आप भी इस सीख को अपने जीवन में अपनाएं। लड़े झगड़े नहीं, लेकिन सही तरीके से अपनी बात, अपने अन्याय को हटाने के लिए ज़रूर रखें। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।